रेसिपी देखने के बाद वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल को ज़रूर दबाइए ताकि आपके पास मैं जो भी नई वीडियो अपलोड करती हूँ तो उसकी इन्फॉर्मेशन तुरंत आ जाए। और ये बिल्कुल फ्री है, इसके आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम मोनिका त्यागी है और एक बार फिर आप सभी का स्वागत है Monika's kitchen में। तो आज फिर मैं आपके साथ एक व्रत वाली रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि है सूखे नारियल की चटनी। अक्सर आप चटनी बनाते हो तो पानी वाले नारियल से बनाते हो, लेकिन हमारे पास पानी वाला नारियल हमेशा नहीं होता और सूखा नारियल तो मोस्टली सभी के घरों में होता है। तो आप ये नारियल की चटनी सूखे नारियल से ही बना सकते हो और बहुत ही टेस्टी बना सकते हो। और आप इस चटनी को सिर्फ पाँच मिनट के अंदर बनाकर तैयार कर सकते हो। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं स्वादिष्ट सूखे नारियल की चटनी। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ भी शेयर कीजिए। तो सूखे नारियल की चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा कप गोले का बुरादा लिया हुआ है। ये होममेड गोले का बुरादा है। अगर आपको इसका लिंक चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आपके पास तुरंत ये नहीं है तो आप सूखा नारियल लीजिए और उसके छिलके को अलग कर दें। काले वाला जो उसके परत है तो उसे अलग कर दीजिए। उसके बाद आप उसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर उसे ग्राइंड कर लीजिए अच्छी तरह से, तो आपका ये गोले का बुरादा बनकर तैयार हो जाएगा। उसके बाद हम इसके अंदर यहाँ पर थोड़ा गर्म पानी डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर अच्छा तेज़ गर्म पानी लिया है और इसके अंदर थोड़ा थोड़ा करके इस तरीके से डाल देंगे। पानी आप इसके अंदर इतना डाल दें जितने में कि अच्छी तरह से फूल कर तैयार हो जाए। और गर्म पानी डालने के बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं हमारा जो गोले का बुरादा है एकदम फूल कर तैयार हो चुका है। तो अब हम इसे एक मिक्सी के जार के अंदर डाल लेंगे और साथ ही में हम डाल देंगे आधा मुट्ठी धनिया पत्ता, दो हरी मिर्ची, तीखा आप अपने हिसाब से भी डाल सकते हो, आधा इंच अदरक का टुकड़ा जिसे कि मैंने छील कर लिया है तो इसे भी डाल देंगे। और अब मैंने यहाँ पर ली है डेढ़ बड़ा चम्मच मूंगफली। मैंने मूंगफली को तवे पर डालकर थोड़ा सा भून लिया करीब दो मिनट के लिए। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसके अंदर सात से आठ काजू डाल सकते हैं, आधा छोटा चम्मच जीरा। अगर आप उपवास में जीरा नहीं खाते हो तो आप जीरे को स्किप कर सकते हैं। और अब इसके अंदर डालें स्वाद अनुसार नमक। तो मैंने यहाँ पर सेंधे नमक का इस्तेमाल किया है। अब इसमें थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे और इसे हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे।
तो यहाँ पर मैंने इसे एक बार अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और इसे एक बार ग्राइंड करने के बाद अगर आप चाहते हैं तो इसके अंदर नींबू का रस डाल सकते हो, आधे नींबू का रस आप इसमें डाल दें, या फिर आप चाहें तो इसके अंदर दही डाल सकते हो। तो मैं यहाँ पर इसके अंदर करीब डेढ़ बड़ा चम्मच ये दही डाल रही हूँ और दही डालकर हम इसे एक बार फिर से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर मैंने इसे दोबारा से ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसे एक बाउल के अंदर निकाल लेंगे और अब हम इसके लिए यहाँ पर तड़का बनाकर तैयार करेंगे। तो तड़का बनाने के लिए यहाँ पर मैंने अपना पैन गैस पर रखा हुआ है। इसमें हम आधा छोटा चम्मच करीब घी डाल देंगे। घी डालिए या फिर रिफाइंड ऑयल आप डाल सकते हो। इसके अंदर थोड़ा सा तिल डालेंगे, आठ से दस करी पत्ते, और अब इस तड़के को हम यहाँ पर चटनी के ऊपर डाल देंगे। तो ये हमारी बहुत ही स्वादिष्ट नारियल की चटनी बनकर सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो अगर आपको आज की वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ नीचे लाइक बटन को ज़रूर दबाइए। साथ ही नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे बताइए कि आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी और इसी तरह की हेल्पफुल वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहिए मेरे चैनल के साथ। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।